करते हैं। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है deal structuring and financial strategies. यानी दोस्तों इस पार्टिकुलर यूनिट नंबर 18 से क्या-क्या क्वेश्चन बन सकते हैं, आइए जरा देखते हैं। So let's see the question which can be framed from this particular unit, that is unit number 18। So friends, before beginning this particular lecture, let me introduce you to our today's uh, <clears throat> today's offer. So friends, weekend bonanza, you, you will get 25% off on all CAIIB courses. हमारे ऐप में दोस्तों जितने भी CAIIB courses अवेलेबल हैं, चाहे वो पीडीएफ हो, मॉक टेस्ट हो, कॉम्प्रिहेंसिव प्लान हो, फ्रेंड्स आपको आज 25% का ऑफर दिया जा रहा है। तो आप हमारे पीडीएफ के साथ, वीडियोज़ के साथ, मॉक टेस्ट के साथ अपने लर्निंग को एलिवेट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये ऑफर किस आज ही तक वैलिड है। आपको ये कूपन कोड यूज़ करना है वीकेंड 25 सक्सेस को और इनरोल होना है। अब आप पूछेंगे कि इनरोल कहाँ होना है, तो दोस्तों लिंक आपको, इनरोलमेंट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन सेक्शन में मिल जाएगा। दोस्तों यही लिंक है, ऐप का लिंक है, इस ये ऐप का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन सेक्शन में प्रोवाइड कर देता हूँ। तो इस ऐप पे जाएं, ऐप को इंस्टॉल करें और फ्रेंड्स जो हमारा फ्री कंटेंट है डेली क्विजेज, उसे आप डेली क्विजेज को अटेम्प्ट कर सकते हैं। और यदि आपको किसी पेड कंटेंट की रिक्वायरमेंट है तो आज आपको 25% ऑफर दिया जा रहा है, इसका आप लाभ उठा सकते हैं। चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं हम लोग आज के पहले क्वेश्चन के साथ। यूनिट नंबर 18 का पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है। पूछा जा रहा है कि कौन सा स्पेसिफिक स्ट्रेटजीज है सिग्निफिकेंट, जो हमारा सिग्निफिकेंट प्राइस डिस्पैरिटी या डील स्ट्रक्चरिंग में उसको ब्रिज करने के लिए कौन सा कुछ स्पेसिफिक स्ट्रेटजीज का आपको नाम बताना है। पहला है ऑप्शन कह रहा है कि आ, आपके पास जो स्टेटमेंट है उसमें कोई स्पेसिफिक स्ट्रेटजी नहीं दिया गया है। बी कह रहा है कि जो स्टेटमेंट है वो स्ट्रेटजी प्रोवाइड करता है प्राइस डिस्पैरिटी को ब्रिज करने में। और तीसरा कह रहा है कि स्टेटमेंट केवल ब्रीफली मेंशन करता है प्राइस डिस्पैरिटी को। देखिए दोस्तों मैं आपको समझाता हूँ, कुछ स्ट्रेटजीज का मैं आपको नाम बताता हूँ, नाम ध्यान से सुनिए। पहला स्ट्रेटजीज है कॉस्ट कटिंग स्ट्रेटजी। पहला स्ट्रेटजी है दोस्तों कॉस्ट कटिंग स्ट्रेटजी। तो ये जो स्ट्रेटजी है इसमें क्या होता है कि आप एक्विजिशन के कॉस्ट को कम करते हैं, राइट। तो कॉस्ट कटिंग स्ट्रेटजी मतलब एक्वायर करने का जो कॉस्ट होता है उसे आप लोग कम करते हैं इस पार्टिकुलर स्ट्रेटजीज में। इसमें क्या होता है कि आप नेगोशिएट करते हैं लोअर परचेज प्राइस को, एक तरीका फाइंड करते हैं एफिशिएंसीज को इंप्रूव करने का, या नंबर ऑफ एम्प्लॉय को आप घटाते हैं, इसे कहा जाता है कॉस्ट कटिंग स्ट्रेटजी। दूसरा जो स्ट्रेटजी होता है वो हमारा होता है क्रिएटिविटी, राइट। तो क्रिएटिविटी के अंदर क्या होता है कि आप आउटसाइड द बॉक्स थिंकिंग करते हैं ताकि एक नया तरीका ला सकें प्राइस डिस्पैरिटी को ब्रीच करने के लिए। तीसरा तरीका होता है दोस्तों आपका रिस्क शेयरिंग, ठीक है। तो risk sharing is also a method. तो रिस्क शेयरिंग में क्या होता है कि आप एक्विजिशन का जो रिस्क है उसे शेयर करते हैं सेलर के साथ। इसके अंदर दोस्तों सेलर जो है एग्री करता है कि वो प्राइस, परचेज प्राइस कम हो, कम करने के लिए एग्री करता है, उसे एक्सचेंज में क्या मिलेगा, फ्यूचर प्रॉफिट का शेयर मिलेगा।
Right. So friends, uh, so this question was related to that particular subject. Hopefully you have understood. Now let's come to the next question. Next question में आपसे क्या पूछा जा रहा है कि why are tax issue a crucial in, uh, crucial consideration in deal structuring. तो आपसे पूछा जा रहा है दोस्तों कि डील STRUCTURING में, uh, टैक्स कितना क्रूशियल क्यों है, राइट। टैक्स, टैक्स इशू जो है इतना क्रूशियल कंसिडरेशन क्यों है डील STRUCTURING में। आपके सामने चार ऑप्शन, तीन ऑप्शन दिए गए हैं। देखिए, टैक्सेस का सिग्निफिकेंट इंपैक्ट पड़ता है, अ, financial outcome of a deal, यानी कोई डील है, ठीक है, इसका जो फाइनेंशियल आउटकम होगा, ठीक है, डील का जो फाइनेंशियल आउटकम होगा, इसमें टैक्स का सबसे इंपॉर्टेंट, अ, सिग्निफिकेंट इंपैक्ट पड़ता है। जिस तरह से डील को स्ट्रक्चर किया जाएगा इसका बड़ा इंपैक्ट पड़ता है कितना टैक्स बायर पे कर रहे हैं, सेलर पे कर रहे हैं या दूसरे स्टेक होल्डर पे कर रहे हैं। तो किसी डील के टैक्स इंप्लीकेशन को केयरफुली कंसिडर करके पार्टीज अपने टैक्स लायबिलिटी को कम कर सकते हैं। एग्जाम्पल से समझते हैं। जैसे मान लीजिए कि बायर, कोई बायर है, राइट, तो बायर जो है स्ट्रक्चर करेंगे डील को इस तरह से जिससे वो अपने परचेज प्राइस को डिडक्ट कर सकेंगे टारगेट कंपनी का टैक्सेबल इनकम से। तो जो भी टैक्स टैक्सेबल इनकम है उसमें से परचेज प्राइस क्या कर सकेंगे, डिडक्ट, डिडक्ट कर सकेंगे। इससे क्या होगा कि कितना टैक्स का जो अमाउंट उन्हें पे करना है वो सिग्निफिकेंटली रिड्यूस कर लेगा। उसी तरह दोस्तों कोई मान लीजिए सेलर है, ये तो बायर के पर्सपेक्टिव में मैंने समझाया, कोई मान लीजिए सेलर है तो सेलर क्या करेगा, सेलर एक डील को ऐसे स्ट्रक्चर करेगा जिससे दोस्तों वो अपने टैक्स के पेमेंट को डिफर कर सकेगा अपने कंपनी के सेल्स में। इससे उसे ज़्यादा टाइम मिलेगा टैक्स को पे करने के लिए और ये अलाउ करेगा उसे कि वो लोअर टैक्स रेट का एडवांटेज ले सके फ्यूचर में। तो दोस्तों टैक्स इंप्लीकेशन को कंसीडर करके डील में पार्टीज जो है इन्फॉर्म डिसीजन ले सकती हैं जिसके द्वारा वो अपने फाइनेंशियल गोल को अचीव कर सकती हैं। अब जरा ऑप्शंस को देखते हैं। ऑप्शंस ये कह रहा है कि to ensure the deal generate a value for all the parties involve. ये गलत है क्योंकि टैक्स इशू केवल कंसिडरेशन ही नहीं है डील STRUCTURING में, दूसरे फैक्टर्स भी हैं, राइट। जैसे कि आपको मैं बताऊं, जैसे value of target company, right, value of target company. फिर दोस्तों बायर का फाइनेंशियल स्ट्रेंथ, बायर का फाइनेंशियल स्ट्रेंथ क्या है, तो ये सभी फैक्टर्स है जो कि डिसाइड करते हैं फाइनेंशियल स्ट्रेंथ ऑफ बायर। और दोस्तों रेगुलेटरी एनवायरनमेंट क्या है, इन सभी चीज़ों को भी आपको कंसिडर करना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि केवल आपने, अ, टैक्स को कंसिडर किया तो हो गया, नहीं, टैक्स के अलावा टारगेट कंपनी का वैल्यू कितना है, बायर का फाइनेंशियल स्ट्रेंथ कितना है, रेगुलेटरी एनवायरनमेंट कितना है, इन सभी चीज़ों को भी कंसिडर करना पड़ेगा। ओके, ऑप्शन बी कर रहा है कि to deal comply with the legal requirement. दोस्तों टैक्स इशू का मतलब ये नहीं होता है कि जस्ट, जस्ट आप लीगल रिक्वायरमेंट को कंप्लाई करेंगे। टैक्स का मतलब ये होता है कि आपने टैक्स लायबिलिटी को मिनिमाइज करना, आपकी जितनी भी टैक्स लायबिलिटीज़ है उसे मिनिमाइज करना, राइट, और अपने Tax Benefits को मैक्सिमाइज करना। So this is the meaning of tax restructuring. तो ये भी ऑप्शन गलत है, ऑप्शन सी सही है, to minimize tax liability and maximize tax, tax benefit. So that's why option number C is correct.
Now let's come to the next question. Next question में आपसे पूछा जा रहा है कि हमारा टैक्स डील RESTRUCTURING का मेजर एस्पेक्ट क्या है। What is the major aspect of deal RESTRUCTURING? Okay, so let us let us discuss each and every statement, क्योंकि बिकॉज दिस क्वेश्चन, क्योंकि दोस्तों ये जो क्वेश्चन है इसमें आपको ऑप्शन के थ्रू चलना पड़ेगा, आपको देखना पड़ेगा कि इनमें से कौन सा मेजर एस्पेक्ट है। आप पहले एस्पेक्ट को देखेंगे तब तो समझ पाएंगे मेजर एस्पेक्ट कौन सा है। आइए देखते हैं, let's see. So first option is acquisition vehicle. Okay, acquisition vehicle, uh, post closing organization. So, uh, post closing organization, form of acquisition, form of payment, legal form of selling entity and strategies for bridging price disparity. Option B is financial modeling. दोस्तों देखिए, अ, पहला तो यहाँ पे आपका मैं थोड़ा सा सब टर्म समझा दूं। ये जो लिखा है एक्विजिशन व्हीकल, इसका मतलब क्या हुआ? बेसिकली ये वो लीगल एंटिटी होती है जो कि यूज़ किया जाता है ताकि टारगेट कंपनी को एक्वायर कर सकें। तो जो ऑप्शंस हैं इसके अंदर न्यू सब्सिडरी, होल्डिंग कंपनी या दो कंपनी का मर्जर, ये सभी आता है। नेक्स्ट है हमारा पोस्ट क्लोजिंग ऑर्गेनाइजेशन। ये क्या होता है? तो इसका मतलब कि एक कंबाइंड एंटिटी का स्ट्रक्चर होता है। जब जैसे ही हमने एक्विजिशन को कंप्लीट कर लिया, एक्विजिशन को कंप्लीट कर लिया, तो उसके बाद दोस्तों जो हमारा कंबाइंड एंटिटी का स्ट्रक्चर होता है उसे हम लोग पोस्ट क्लोजिंग ऑर्गेनाइजेशन कहते हैं। इसके अंदर standalone subsidiary, division of acquiring company और जॉइंट वेंचर, ये सभी आते हैं। थर्ड आता है दोस्तों form of acquisition. Form of acquisition में क्या होता है कि बेसिकली एक तरीका होता है जिससे टारगेट कंपनी को एक्वायर किया जाएगा। This is the way through which target company is acquired. एक तरीका होता है जिससे टारगेट कंपनी को एक्वायर किया जाएगा। इसके अंदर stock purchase, asset purchase, merger, ये सभी आते हैं। फॉर्म ऑफ पेमेंट में दोस्तों एक तरीका होता है जिससे बायर जो है टारगेट कंपनी को पे करेंगे। इसके अंदर cash, stock, combination of cash stock दिया जा सकता है। नेक्स्ट है हमारा legal form of selling entity. इसके अंदर क्या आएगा? बेसिकली ये एक लीगल स्ट्रक्चर होता है टारगेट कंपनी का। इसके अंदर कॉर्पोरेशन, पार्टनरशिप, सोल प्रोप्राइटरशिप, ये सभी आते हैं। और लास्ट है strategies for bridging price disparity. इसके अंदर एक तरीका होता है जिससे बायर और सेलर जो है एक परचेज प्राइस पे एग्री करते हैं जो कि दोनों पार्टीज को एक्सेप्टेबल होता है। तो इसके अंदर valuation expert, negotiating a price adjustment mechanism, या दोस्तों आप कंटिजेंट पेमेंट स्ट्रक्चर को यूज करें। तो ये हमारा ये सभी मेजर एस्पेक्ट्स हैं। ऑप्शन बी को जरा देखते हैं, क्योंकि, अ, इसमें खाली फाइनेंशियल मॉडलिंग है, प्राइवेट इक्विटी फर्म है, दिस इज नॉट, ये मेंशन नहीं करता है मेजर एस्पेक्ट। और ऑप्शन सी भी गलत है, management decision and initial financial decision is also wrong. ठीक है, तो आपको regulatory environment, financial strength of buyer and seller, tax implication, cultural fit, strategic fit, all this factor have to be considered. Okay, now let's come to the next question. So next question is, what are some of the tax issues that are crucial, uh, consideration in deal RESTRUCTURING?
क्यों टैक्स इंपॉर्टेंस है डील स्ट्रक्चर में अभी मैं देखा। अब कौन कौन से मेजर टैक्स इशूज हैं आइए वो जरा देखते हैं। तो ऑप्शन को जरा देखते हैं, taxable and non taxable structure and new legislation affecting corporate tax inversion, taxable and non taxable structure and competitor analysis, और लास्ट है दोस्तों leverage buyout and financial modelling. दोस्तों देखिए सही जवाब है इसका taxable and non taxable structure and new legislation affecting corporate tax inversion, option number A इसका सही जवाब है। आ, देखिए दोस्तों टैक्स इशू का सिग्निफिकेंट इंपैक्ट पड़ता है किसी आ, किसी डील के फाइनेंशियल आउटकम में। जिस तरह से डील को स्ट्रक्चर किया जाएगा इसका बिग इंपैक्ट पड़ता है कितना टैक्स जो है बायर पे कर रहे हैं, सेलर पे कर रहे हैं या दूसरे स्टेक होल्डर पे कर रहे हैं। तो टैक्स इम्प्लीकेशन किसी डील को केयरफुली कंसीडर करके जो पार्टीज़ हैं वो टैक्स लायबिलिटी को मिनिमाइज कर सकते हैं, अपने टैक्स बेनिफिट को मैक्सिमाइज कर सकते हैं। आपको मैं कुछ टैक्स इशू का नाम बताऊँ, let me पहले मैं आपको समझा देता हूँ तब इस क्वेश्चन पे आएंगे हम लोग। देखिए किस तरह का स्ट्रक्चर है, कुछ टैक्स इशूज़ के बारे में हम लोग बात करते हैं। So let's let's see some tax issues. तो पहला टैक्स इशूज होता है कि स्ट्रक्चर, ठीक है, type of structure which is use for deal, taxable structure है कि नॉन टैक्सेबल स्ट्रक्चर है। दूसरा पॉइंट है दोस्तों जुरिस्डिक्शन, मतलब कि जिस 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 जुरिस्डिक्शन में डील को स्ट्रक्चर किया जा रहा है। तीसरा है दोस्तों कि एसेट और लायबिलिटीज का टैक्स ट्रीटमेंट क्या है। Next point is the tax implication of the payment structure. तो जो हमारा पेमेंट स्ट्रक्चर है उसका क्या टैक्स इंप्लीकेशन है। And the last point is tax implication of the exit structure. अब देखिए जो नया लेजिस्लेशन है जो कि कॉर्पोरेट टैक्स इन्वर्जन को अफेक्ट करता है, ये भी एक क्रूशियल कंसिडरेशन है, वही लिखा है new legislation affecting corporate tax inversion. दोस्तों कॉर्पोरेट टैक्स इन्वर्जन एक ऐसा ट्रांजैक्शन होता है जहां पे जो यूएस के कॉर्पोरेशन है वो मर्ज हो जाते हैं या एक फॉरेन कॉर्पोरेशन को एक्वायर कर लेते हैं ताकि अपने टैक्स रेसिडेंस को लोअर टैक्स जुरिस्डिक्शन में मूव कर सके। तो जो नए लेजिस्लेशन है ये एक बहुत ही डिफिकल्ट होते हैं। तो न्यू लेजिस्लेशन के कारण यूएस के कॉर्पोरेशन को बहुत डिफिकल्ट हो गया है कि वो टैक्स इन्वर्जन में एंगेज को, ठीक है। ऑप्शन बी कर रहा है taxable and non taxable structure and competitor analysis. So I think this is incorrect क्योंकि कॉम्पिटिटर एनालिसिस जो है टैक्स इशू नहीं है, क्योंकि यहाँ पे देखिए competitor analysis, this is competitor analysis has nothing to do with tax, right. Now let's see the option number C. Option C में पूछा जा रहा है आपसे leverage buyout and financial modelling. दोस्तों ये भी गलत है क्योंकि लीवरेज बायआउट और फाइनेंशियल मॉडलिंग टैक्स इशूज नहीं है, ये सभी फाइनेंशियल कंसिडरेशन है जो कि रिलेवेंट होते हैं डील रिस्ट्रक्चरिंग में। So so regarding the other other tax issues that tax credit, tax deduction, tax standards, etcetera. So the correct answer to this particular question is option number A.
Now let's see the next question, that what is the role of private equity firm and hedge fund in financing M&A transaction? You know what is the meaning of M&A? M&A means merger and acquisition as a, as topic name. Okay, सवाल ये पूछा जा रहा है कि हमारा जो प्राइवेट इक्विटी फर्म है, हमारे जो हेज फंड है, इनका क्या रोल है आ, किसी मर्जर एंड एक्विजिशन ट्रांजेक्शन को फाइनेंस करने में, right? This is the question. तो आज आइए ऑप्शन से होकर गुजरते हैं। पहला ऑप्शन कह रहा है कि प्राइवेट इक्विटी फर्म और हेज फंड का आ, कोई रोल नहीं है, राइट? तो पहला तो यही कर रहा है कि इनका कोई रोल नहीं है। आ, दूसरा ऑप्शन कर रहा है कि प्राइवेट इक्विटी फर्म और हेज फंड जो है एम एंड ए ट्रांजेक्शन के लिए फाइनेंसिंग प्रोवाइड करती है। तीसरा ऑप्शन कर रहा है कि प्राइवेट इक्विटी फर्म और हेज फंड जो है लीगल एडवाइस प्रोवाइड करती है एम एंड ए ट्रांजेक्शन में। दोस्तों इसका सही जवाब देखते हैं। देखिए सही जवाब है कि जो प्राइवेट इक्विटी फर्म्स और हेज फंड है वो फाइनेंसिंग प्रोवाइड करती है एम एंड ए ट्रांजेक्शन को। तो प्राइवेट इक्विटी फर्म और हेज फंड दोस्तों वैसे फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन होते हैं जो कि कंपनीज में इन्वेस्ट करते हैं। Where do they invest? They invest in they invest in company. मैं आपको एक एक चीज़ समझा रहा हूँ, एक एक पॉइंट समझा रहा हूँ, हिडन पॉइंट समझा रहा हूँ इस पार्टिकुलर क्वेश्चन का। तो ये जो है डेप्ट Financing को यूज करते हैं। ये दोनों प्राइम प्राइवेट इक्विटी फर्म और हेज फंड किसे यूज करते हैं? डेप्ट Financing को यूज करते हैं, जिसे लीवरेज बायआउट कहा जाता है। इसे ही क्या कहा जाता है? इस डेप्ट Financing को ही क्या कहा जाता है दोस्तों? इसे कहा जाता है लीवरेज बायआउट। तो ये टर्म आप बार बार देखेंगे, what is leverage buyout, what is leverage buyout, this is nothing but डेप्ट Financing, right. तो फ्रेंड्स इसका मतलब ये हुआ कि वो कुछ significant amount of money borrow करते हैं ताकि एक्विजिशन को फाइनेंस कर सकें और फिर डेप्ट को रिपे करते हैं जो भी कैश फ्लो जनरेट किया गया एक्वायर्ड कंपनी के द्वारा। दोस्तों जो हमारे प्राइवेट इक्विटी फर्म और हेज फंड है ये मेजर प्लेयर्स हैं एम एंड ए मार्केट में। 2021 में दोस्तों प्राइवेट इक्विटी फर्म और हेज फंड मिलाकर कितना पता है आपको? 40%, 40% जितने भी एम एंड ए के एक्टिविटी थे यूएस में उसके 40% जो है प्राइवेट इक्विटी फर्म और हेज फंड का किया के द्वारा किया गया था। तो ये ज़्यादा अट्रैक्ट होते हैं एम एंड ए ट्रांजेक्शन से क्योंकि दोस्तों वो हाई रिटर्न को जनरेट कर सकते हैं। तो जरा ऑप्शन से होकर गुजरते हैं। ऑप्शन ए कर रहा है कि private equity firm and hedge fund do not have role in financing M and A transaction, ये तो इनकरेक्ट है। अभी मैंने आपको बताया कि प्राइवेट इक्विटी फर्म और हेज फंड का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, right. Now option number B is look correct that private equity firm and hedge fund provide financing for, uh, M&A transaction. And option C is also incorrect क्योंकि कि दोस्तों ऑप्शन सी इनकरेक्ट इसलिए है क्योंकि प्राइवेट इक्विटी फर्म और हेज फंड जो है लीगल एडवाइस प्रोवाइड नहीं करते एम एंड ए ट्रांजेक्शन। यहाँ पे देखिए लीगल एडवाइस लिखा हुआ है, they do not provide the legal advice. वो लॉयर को हायर करेंगे ताकि वो एडवाइस कर सके उनको on the regarding the financial transaction.
So friends option C is incorrect. वो लॉयर, लॉयर को हायर करते हैं। तो कुछ तरीके हैं जैसे प्राइवेट इक्विटी फर्म और हेज फंड जो है फाइनेंसिंग प्रोवाइड करते हैं एम एन ए ट्रांजेक्शन का। मैंने आपको क्या क्या बताया, एक बताया आपको डेट financing. Please remember this point, this are the way through which they finance M and A transaction. Debt financing तरीका है, इक्विटी फाइनेंसिंग एक तरीका है, हाइब्रिड फाइनेंसिंग एक तरीका है, right. So you know what is debt financing, I think you know debt financing, equity financing, hybrid financing. Okay, now let's come to the next question. Next question में आपसे पूछा जा रहा है कि आ, किसी DEAL STRUCTURING में नेगोशिएशन कब स्टार्ट होता है? When do the negotiation start in deal structuring? बताइए, DEAL STRUCTURING में, आ, DEAL STRUCTURING में नेगोशिएशन स्टार्ट कब होता है? पहला ऑप्शन है कि जब टारगेट कंपनी को एक्वायर कर लिया गया, दूसरा है कि जब इनिशियल फाइनेंशियल एनालिसिस कंडक्ट किया जाता है उसके बाद, तीसरा ऑप्शन कह रहा है कि मैनेजमेंट जब डिसाइड करती है acquisition and target is chosen. दोस्तों सही जवाब है इसका ऑप्शन नंबर सी, जब मैनेजमेंट डिसाइड करती है एक्विजिशन का और टारगेट को चूज किया जाता है तब जाके नेगोशिएशन स्टार्ट होता है DEAL STRUCTURING में। देखिए नेगोशिएशन का स्टार्ट जैसे ही मैनेजमेंट डिसाइड करती है कि हमें एक्वायर करना है, कि एक्वायर करना है और टारगेट को चूज कर ली, तभी जाके नेगोशिएशन स्टार्ट हो जाता है। ऐसा इसलिए क्योंकि जो बायर और सेलर है उन्हें एग्री करना पड़ेगा जो टर्म्स ऑफ द डील है, राइट। जैसे कि परचेज प्राइस क्या है, पेमेंट का फॉर्म क्या है, ओके। सो, um, तो जो हमारा इनिशियल फाइनेंसिंग एनालिसिस है वो नेगोशिएशन स्टार्ट होने से पहले स्टार्ट होता है, ठीक है। सो नेगोशिएशन स्टार्ट, नेगोशिएशन से पहले ये हमारा जो इनिशियल फाइनेंशियल एनालिसिस है वो कंडक्ट किया जाता है। इससे बायर डिटरमाइन कर सकते हैं कि टारगेट कंपनी का वैल्यू कितना है और फाइनेंशियल फिजिबिलिटी को एसेस कर सकते हैं। तो टारगेट कंपनी को एक्वायर तब तक नहीं किया जाता है जब तक नेगोशिएशन कंप्लीट ना हो जाए और फाइनेंशियल एग्रीमेंट रीच ना हो जाए। आप जरा ऑप्शन को देखिए, ऑप्शन ये कह रहा है कि आफ्टर टारगेट कंपनी इज एक्वायर्ड। दोस्तों देखिए टारगेट नेगोशिएशन जो है जब तक टारगेट कंपनी को चूज नहीं करेंगे तब तक तो नेगोशिएशन होगा ही नहीं, राइट। इसीलिए ऑप्शन ए इनकरेक्ट है। बी कह रहा है कि after the initial financial analysis is conducted. दोस्तों इनिशियल फाइनेंशियल एनालिसिस जो है नेगोशिएशन स्टार्ट होने से पहले कंडक्ट किया जाता है, इसीलिए ये टर्म गलत है। तीसरा ऑप्शन कह रहा है कि अब देखिए टिपिकल फेज मैं आपको बताता हूँ, मैं आपको फेज बता देता हूँ दोस्तों क्या क्या इसके इंपॉर्टेंट फेज है। पहला फेज है इनिशिएशन। इसमें क्या होता है, ये वो स्टेज होता है जहाँ पे बायर जो है पोटेंशियल टारगेट कंपनी को आइडेंटिफाई करते हैं और डिसाइड करते हैं कि हमें एक्विजिशन करना है कि नहीं करना है। दूसरा फेज होता है दोस्तों ड्यू डिलीजेंस। ड्यू डिलीजेंस में क्या होता है कि ये वो स्टेज होता है जहाँ पे बायर एक कॉम्प्रिहेंसिव असेसमेंट को कंडक्ट करते हैं टारगेट कंपनी का, जिसके अंदर फाइनेंशियल परफॉर्मेंस होता है। The third, the next point is Okay, after is negotiation. Negotiation वो स्टेज होता है जहाँ पे बायर और सेलर जो है टर्म्स ऑफ डील को एग्री करते हैं, जैसे परचेज प्राइस क्या होगा, पेमेंट का फॉर्म क्या होगा, etcetera. And the final is legal, legal documents. तो ये वो, ये वो स्टेज होता है जहाँ पे, uh, when the lawyer, where the lawyer is there. So correct answer to this particular question is option number C. So friends, if you are targeting CAIIB 2023, we have exclusive plan for you, and today we are offering 25% discount on all the plans. Like you can, you can see comprehensive plan PDF, comprehensive plan PDF videos, mock test. Also, what is the purpose of deal structuring according to the statement? Deal structuring का क्या purpose है, right? Uh, ऑप्शन ये कर रहा है कि हम, अ, आउटलाइन करें कि कैसे मर्जर और एक्विजिशन डील जो है वैल्यू जनरेट करेगा सभी पार्टीज के लिए। ऑप्शन बी कर रहा है कि पोटेंशियल इशू को आइडेंटिफाई करें जो कि फ्यूचर में अराइज हो सकता है। ऑप्शन सी कर रहा है कि दोस्तों आप डील को क्लोज करें, डील्स को to close all the deals. बताइए DEAL STRUCTURING का पर्पस क्या है? और correct answer is option number A, ये आउटलाइन करना कि कैसे मर्जर और acquisition deal will generate value for all the parties involve. Next question, क्यों ये जरूरी है ताकि पोटेंशियल इश्यूज और अनफॉर्चुनेट रिस्क को लें जब भी हम DEAL STRUCTURING करें? Why it is necessary? Option को देखते हैं, to ensure that all the parties involve generate values, to avoid potential issues and risk, to account for them in the deal structure and minimise their impact. दोस्तों सही जवाब है इसका option number C, potential issues को ले टेकअप करना और अनफॉर्चुनेट रिस्क को टेकअप करना इससे पहले कि DEAL STRUCTURING में, ये जरूरी इसलिए है ताकि उनको डील स्ट्रक्चर में अकाउंट कर सके, अपने इम्पैक्ट को मिनिमाइज कर सकें। Option number C is correct. Next question is देखते हैं, पूछा जा रहा है कि डील स्ट्रक्चर और फाइनेंशियल फाइनेंसिंग कैसे रिलेटेड है। पहला है कि रिलेटेड नहीं है, दूसरा है क्लोजली रिलेटेड है, और दोस्तों कुछ तीसरा ऑप्शन कह रहा है कि रिलेटेड है कुछ तरह के एम एन ए डील में। सही जवाब है दोस्तों इसका option number C, option number B, that is they are closely interwoven. Option number B is correct. Question पूछा जा रहा है कि DEAL STRUCTURING प्रोसेस का रिजल्ट क्या होता है। ऑप्शन ए कह रहा है कि एक ऐसा एग्रीमेंट जो कि डिफाइन करेगा respective right and responsibilities of the acquirer and the target firm, यानी जो एक्वायरर है, जो टारगेट फर्म है, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज क्या है, ठीक है, उसके राइट्स क्या है, ये, ये DEAL STRUCTURING में फाइनल होता है। Next option is list of potential issues and risk. Next option is financial plan for the acquisition. तो DEAL STRUCTURING प्रोसेस का रिजल्ट क्या है? सही जवाब है दोस्तों इसका एक ऐसा एग्रीमेंट जो कि डिफाइन करेगा respective right and responsibilities of the acquirer and the target firm. इनमें से कौन सा मेजर एस्पेक्ट है DEAL STRUCTURING प्रोसेस का? तो पहला है कि मैं I think we have discuss this question, option number A is correct. इनमें से कौन सा टॉपिक्स है जो कि इंक्लूड किया गया है DEAL STRUCTURING के कन्वर्सेशन में?
Right. What are the topics which are included in the deal conversion? Like risk management, financial difficulties and consequence of risk on agreement acquisition. Option B is legal issues, regulatory compliance and due diligence. Option C is strategic planning, market analysis and competitive assessment. So friends, correct answer to this question is option number A, risk management, financial difficulties and, and, uh, and consequence of risk on agreement acquisition. Next. So friends, uh, uh, these are the plans which are available for CAIIB, like comprehensive plan. It includes PDF plus videos plus mock test. Also we have CAIIB PDF plan for full compulsory subjects. It includes, uh, uh, unit wise concise PDF notes, 3000 plus MCQs question bank, and unit wise theory and MCQ PDF. Also we have CAIIB mock test for all four subjects, which includes unit wise mock test with solution, daily quizzes and full length mock test. So if you are interested in any of this plan, f-, feel free to, uh, WhatsApp me on this number shown on the screen. Also you can just see in the description section, link is provided for the app. Next question is, क्यों जरूरी है कंसेंसस को एस्टैब्लिश करना नेगोशिएशन प्रोसेस के द्वारा डील को क्लोज करने के लिए? ऑप्शन ये कह रहा है क्योंकि दोस्तों ये इंश्योर करता है कि दोनों पार्टीज हैप्पी हैं डील से, क्योंकि ये टाइम को सेव करता है, क्योंकि ये रिजॉल्व करता है किसी डिसएग्रीमेंट को and move forward with the deal. Option, which option is correct? So option number C is correct. Option number C is correct because it helps to resolve any disagreement and, uh, what is deal structuring process? The process of identifying potential issues in merger and acquisition deal. The process of negotiating the terms and conditions of merger and acquisition deal. The process of forming an agreement between the acquirer, acquirer and the target firm. The process of outlining how a merger and acquisition deal will generate value for all the parties involved. बताइए दोस्तों डील स्ट्रक्चरिंग क्या होता है? सही जवाब है दोस्तों एक ऐसा प्रोसेस है जो कि आउटलाइन करेगा कि कैसे मर्जर और एक्विजिशन डील जो है सारे पार्टीज के लिए वैल्यू को जनरेट करेंगे। Option number D is correct. Next question, इनमें से कौन सा फैक्टर्स जो है कंसिडरेशन में नहीं लिया जाएगा जब भी आप किसी एक्विजिशन व्हीकल को डिसाइड करेंगे या किसी पोस्ट क्लोजिंग ऑर्गेनाइजेशन को डिसाइड करेंगे? Cost and formality of organisation, management control, financial support, employee benefit. बताइए कौन सा फैक्टर को ध्यान में नहीं लिया जाएगा? राइट, कंसिडरेशन में नहीं लिया जाएगा जब भी आप किसी एक्विजिशन व्हीकल को डिसाइड करें या पोस्ट क्लोजिंग ऑर्गेनाइजेशन को डिसाइड करें। सही जवाब है दोस्तों इसका एम्प्लॉय बेनिफिट। एम्प्लॉय बेनिफिट को फैक्टर को ध्यान में नहीं लिया जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्या बेनिफिट है एक्विजिशन व्हीकल को यूज करने का कॉर्पोरेट स्ट्रक्चर के रूप में किसी एम एंड ए डील के लिए? What are the benefits of using an acquisition vehicle as a corporate structuring for M and A deal? Option A, reduce risk and increase financial position. Option, option B, reduce cost of acquisition and continuity of ownership. Option C, limited liability and transaction flexibility. Option D, all of the above. Friends, correct answer is all of the above.
नेक्स्ट क्वेश्चन है ई एस ओ पी स्ट्रक्चर क्या होता है और कब ये यूजफुल होता है स्मॉल प्राइवेटली हेल्ड बिजनेस के लिए। तो ई एस ओ पी स्ट्रक्चर एक लीगल एंटिटी होता है जो कि रिस्क को कम करता है, फाइनेंशियल ऑप्शन को बढ़ाता है। एक तरीका है जिससे आप ऑनर्स के इक्विटी को ट्रांसफ़र कर सकते हैं एम्प्लॉय को टैक्स बेनिफिट प्रोवाइड करते हुए। एक पोस्ट क्लोजिंग ऑर्गेनाइजेशन है जो कि कंटिन्यूस एग्जिस्टेंस ऑफ ऑर्गेनाइजेशन को ऑफर करता है। सही जवाब है दोस्तों, एक तरीका है जैसे आप ऑनर्स के इक्विटी को एम्प्लॉय को ट्रांसफर कर सकते हैं, that's called E S O P while providing tax benefits. So friends, this is how you have to install our app. This is the app link in the Play Store, Google Play Store. आपको Google Play Store पे जाना है, ऐप को इंस्टॉल करना है, ओपन पे क्लिक करना है। जैसे आप अपने क्लिक करेंगे दोस्तों, आपको आपके मोबाइल पे आपके मोबाइल नंबर डालना है तो ओटीपी आएगा, ओटीपी से आप इंटर, इंटर कर सकते हैं। And you will see this type of interface, all the courses are available. आप ये थ्री डॉट पे जाके क्लिक करेंगे, यहाँ पे फ्री मटेरियल सेक्शन पे जाना है और दोस्तों फ्री मटेरियल सेक्शन पे आपको डेली क्विजेस फ्रीली मिल जाएंगे। तो हमारे ऐप को इन, इन गूगल प्ले स्टोर से इंस्टॉल कर लें और फ्रेंड्स इस पार्टिकुलर वीडियोस का इस, इस तरह के कंटेंट का लाभ उठाएं। Again I am reiterating that weekend bonanza is for you, get 25% off on all CAIIB courses, elevate your learning with our PDF, videos, mock test and more. So this, this offer is valid till, till weekend only. Use this code weekend25 success. Thanks. So you hopefully you enjoy today's course. If you enjoy the course, do like and share. Thanks for watching. Do subscribe our channel, hit the bell icon so that when the videos go live, your instant notification received to you. Thank you.